नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि कुछ चार पांच वीडियो से मैं आपको संतान के विषय में बता रहा हूं कि संतान पैदा करने के योग हैं कुंडली में या नहीं हैं, अगर हैं तो कितनी संतान होगी, कन्या विशेष होंगी या पुत्र विशेष होगा, उसके बारे में मैंने आप लोगों को पीछे कुछ नियम बताए हैं जो शास्त्रों में दिए गए नियम हैं और बहुत ही ऑथेंटिकेटेड नियम। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, कई बार नियम मैच कर जाता है कुंडली में, संतान पैदा, संतान होने का योग बन जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी संतान नहीं हो, तो ये कैसे देखा जाए? इसके लिए श्लोक है शास्त्रों में लिखा हुआ कि जीवेंदु क्षितिज स्फुट, मतलब ये कहते हैं कि एक टर्म है बीज स्फुट और क्षेत्र स्फुट। स्त्रीणाम क्षेत्र बलम वदंती, स्त्री के लिए क्षेत्र स्फुट, पुरुष के लिए बीज। ये हमको चेक करना, अगर पुरुष की कुंडली में बीज स्फुट विषम राशि और विषम नवांश में आए तो संतान पैदा करने की क्षमता होती है, और यदि दोनों जगह वो सम राशि में आ जाए तो संतान पैदा करने की क्षमता नहीं हो, और एक जगह विषम एक जगह सम आ जाए तो मिला जुला प्रभाव होता है। इसी प्रकार से स्त्री के लिए भी होता है क्षेत्र स्फुट। अगर क्षेत्र स्फुट सम राशि में और सम नवांश में आए तो संतान पैदा करने की शक्ति उसके अंदर है, और अगर विषम में आता है तो संतान पैदा करने की शक्ति उसमें नहीं। तो ये भी आपको चेक करना होता है कि कई बार कुंडली में योग मिल जाते हैं लेकिन संतान नहीं होती, तो उसके लिए बीज स्फुट और क्षेत्र स्फुट भी चेक करना आपको आवश्यक है। अब वो कैसे करते हैं वो मैं आपको बताऊं। बहुत सिंपल प्रोसेस है। पुरुष की कुंडली ले लीजिए और पुरुष की कुंडली में आप ये चेक कीजिए कि सूर्य किस राशि में है और कितने डिग्री का है और कितने मिनट और कितने सेकंड का है। सूर्य, सूर्य को आपको चेक करना है पुरुष की कुंडली में। सबसे पहले पुरुष की कुंडली में आपको बता रहा हूं, फिर स्त्री कुंडली के बारे में बताऊंगा। पुरुष की कुंडली में ये चेक कीजिए कि सूर्य, शुक्र और बृहस्पति, ये तीन ग्रह आपके किस राशि में है, नंबर वन, कितने डिग्री पे हैं यानी कितने अंश पे हैं, कितने मिनट पे हैं यानी कितने कला पे हैं, और कितने सेकंड पे हैं यानी विकला पे हैं। इन सबको जोड़, जोड़ने पे यदि विषम राशि जो आता है जोड़ने पे वो बीज स्फुट आता है, और यदि बीज स्फुट विषम राशि और विषम नवांश में आए तो संतान पैदा करने की क्षमता पुरुष में है, ऐसा मानना चाहिए। दोनों सम आए, बीज स्फुट सम राशि और सम नवांश में आता है तो संतान पैदा करने की क्षमता नहीं है, और यदि एक विषम और एक सम आता है तो उसका मिला जुला प्रभाव होता है। स्त्री कुंडली में कैसे करते हैं? स्त्री कुंडली के अंदर भी यही चीजें हैं, उसके अंदर भी देखना होता है, लेकिन उसमें ग्रह डिफरेंट हो जाते हैं। कौन कौन से ग्रह हो जाते हैं? उसमें हो जाते हैं चंद्रमा, आपको चंद्रमा लेना पड़ेगा, बृहस्पति लेना पड़ेगा और मंगल लेना। चंद्रमा, बृहस्पति और मंगल, ये तीनों ग्रह आप लीजिए और तीनों ग्रहों को देखिए किस राशि में है, कितने अंश पे है यानी कितने डिग्री पे है, कितने मिनट पे है, कितने सेकंड में, उनको जोड़ लीजिए। उनको जोड़ने से क्षेत्र स्फुट निकलता है, और क्षेत्र स्फुट अगर सम राशि और सम नवांश में हो तो स्त्री में संतान पैदा करने की योग्यता, और अगर ना हो तो पैदा करने की योग्यता नहीं। अब कैसे कैलकुलेट करते हैं? जैसे ये कुंडली है, किसी मेल की कुंडली है, आप देख रहे हैं। इसके लिए हम बीस फुट निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सूर्य का स्पष्ट लेंगे। सूर्य कौन सी राशि में है हमारा? सूर्य हमारा नौ नंबर राशि में है, यानी आठ साइन पास, आठ साइन निकल चुके हैं। कितने डिग्री का है? छह डिग्री इक्यावन मिनट का है सूर्य, तो सूर्य का हमने डिग्री लिख ली। गुरु का हम देखेंगे, गुरु कौन सी राशि में है?
दो नंबर राशि में है, यानी वन साइन पास हो, एक साइन पार कर चुका है दूसरे साइन, तीन डिग्री अड़तालीस मिनट का है, वो हमने लिख लिया। शुक्र देखेंगे, शुक्र कौन सी राशि में है, आठ नंबर राशि में है, यानी सेवन साइन पास, ग्यारह डिग्री पचास मिनट, वो हम इन तीनों को हम लोग जोड़ ले, जोड़ लीजिए, एक आठ नौ फोर वन, वन फोर्टी नाइन तो मिनट आ गए, नौ और सात सोलह, सोलह साइन पास आ गए, ग्यारह तीन चौदह और छह बीस डिग्री आ गए, तो टोटल आता है सोलह साइन पास बीस डिग्री वन फोर्टी नाइन मिनट्स। अब वन फोर्टी नाइन मिनट्स को डिग्री में चेंज कर लीजिए, एक डिग्री में साठ मिनट हो तो साठ मिनट यानी एक सौ बीस मिनट हम यहाँ ले जाते हैं, दो डिग्री हम यहाँ ले जाते हैं, इसको सपोज हम कर लेते हैं बाईस डिग्री, तो ये रह जाएगा हमारा, क्योंकि एक सौ बीस मिनट हम यहाँ पे ले आए दो डिग्री बना के, तो ट्वेंटी नाइन डिग्री, ट्वेंटी नाइन तो आंसर हमारा आएगा sixteen sign pass twenty two degree twenty nine minutes, ये हमारा आंसर आया। अब सिक्सटीन साइन पास सत्रह राशि तो कोई होती नहीं है, राशि तो बारह ही है, तो इसमें से हमें माइनस बारह करना पड़ेगा। बारह करेंगे तो आंसर आया फोर साइन पास बाईस डिग्री उनतीस मिनट। फोर साइन पास का मतलब हुआ कि चार राशि पूरी हो चुकी है, पांचवें नंबर राशि में है, यानी कर्क निकल चुका है सिंह राशि में, तो सिंह राशि आया, यानी हमारा जो बीज स्फुट आया वो सिंह राशि में, ये बीज फुट आया, तो सिंह राशि हमारी पांच नंबर राशि होती है, तो ये हमारा विषम राशि आ गई, एक तीन पांच सात नौ ग्यारह हमने बोला था, तो ये तो ठीक हो, विषम राशि है, तो ये तो हमारा ठीक हो गया। अब हम ये देखेंगे कि ये जो बीज फुट है हमारा सिंह राशि में तो है, लेकिन नवांश में कहां पर, तो सिंह राशि में कितना है ये बाईस डिग्री उनतीस मिनट का है। तो बाईस डिग्री उनतीस मिनट का अगर हम देखें, यहां देखिए बीस डिग्री से तेईस डिग्री यहां तक बनता है, ये टेबल देखिए आप, ये नवांश की टेबल है, बीस डिग्री से तेईस डिग्री, बीस डिग्री से तेईस डिग्री बीस मिनट, ये सातवां नवांश हो गया। नवांश का मतलब होता है एक राशि के नौ भाग किए, तो एक राशि के नौ भाग कर रखे हमने, एक राशि का मान जो होता है तीन डिग्री बीस मिनट का। तो यानी जो हमारा वो आया था चार साइन पास बाईस डिग्री उनतीस मिनट, ये हमारा बीस फुट आया, तो बाईस डिग्री उनतीस मिनट हमारा बीस से तेईस के बीच में आता है, यानी सेवंथ नवांश आता है, तो ये तुला होगा। तुला क्यों हुआ? क्योंकि इसमें लिखा है कि मेष सिंह धनु, अगर आपकी राशि मेष सिंह या धनु आती है तो आपको मेष से काउंट करना है और नीचे चलना। हमारी राशि चूंकि सिंह आई है, फोर साइन पास सिंह राशि है हमारी राशि, क्योंकि सिंह आई है तो हमको मेष से काउंटिंग स्टार्ट करनी है, और सातवां नवांश है बाईस डिग्री उनतीस मिनट, तो सात नंबर तक काउंट करना है, तो एक दो तीन चार पांच छह सात तुला, तो तुला नवांश आ गया। तुला नवांश मतलब हो गया सात नंबर। तो कहने का मतलब ये है कि हमारा विषम तो बीस फुट जो है वो विषम राशि का भी आया और बीस फुट हमारा विषम नवांश का भी। बीस फुट हमारा आया था सिंह राशि में तो विषम राशि हो गई, और नवांश में आया तुला राशि में तो विषम नवांश हो गया, तो दोनों विषम हुआ। इसका मतलब इस जातक में जिसकी ये कुंडली है संतान पैदा करने की क्षमता, ये हमने आपको दिखा दिया। अब फीमेल के चार्ट में भी आप देख सकते हैं सेम प्रोसीजर से, उसको भी आप ऐसे करके निकालिए, गुरु स्पष्ट, चंद्र स्पष्ट, मंगल स्पष्ट, इसको हम जोड़ लेते हैं। तो ये हमारा हो गया आठ, एक सौ अठारह मिनट, चार एक पांच और सात बारह साइन पास, उनतीस और दस उनतालीस और दो इकतालीस डिग्री, नहीं सॉरी गलत हो गया ये, उनतीस दो इकतीस और अट्ठारह उनचास डिग्री, बारह साइन पास उनचास डिग्री एक सौ अट्ठारह में उनचास डिग्री एक साइन में कितने डिग्री होते हैं? One sign is equal to thirty degree. तो उनचास डिग्री को हम लोग तीस यहाँ ले जाते हैं, एक साइन बढ़ा लेते हैं, तो ये हो गया तेरह साइन पास, तो इसमें से तीस निकल गए तो उन्नीस डिग्री आ गया एक सौ अठारह मिनट। एक सौ अठारह मिनट को हम मान लेते हैं कि एक सौ बीस मिनट समझ लेते हैं इसको, तो दो डिग्री के बराबर हो गया, तो ये हमारा आ गया तेरह साइन पास इक्कीस डिग्री। एक सौ अठारह है, एक में, एक डिग्री में साठ मिनट होते हैं, तो हमने इसको दो मान लिया कि ये दो मिनट दो डिग्री के बराबर है, तो इक्कीस डिग्री हमारा आंसर है। ये हमारा आ गया क्षेत्र स्त्री के तेरह साइन हमारे होते नहीं है, तेरह राशि बारह राशि होती है, तो बारह माइनस कर दीजिए, माइनस बारह, तो ये आ गया वन साइन पास इक्कीस डिग्री। वन साइन पास का मतलब क्या हुआ कि एक राशि पूरी हो चुकी है, दूसरी राशि में है, यानी वृषभ राशि। तो ये हमारा आया वृषभ राशि। वृषभ राशि हमारी दो नंबर राशि होती है, दो नंबर राशि होती है, तो ये सम राशि है। तो कहने का मतलब हमारा ये है कि स्त्री की कुंडली में क्षेत्र स्फुट जो है हमारा वो सम राशि में। अब चेक करते हैं कि सम नवांश भी आता है या नहीं। तो नवांश को भी आप चेक कर लीजिए, कितने का है ये आपका, ये आपका था एक डिग्री एक साइन पास इक्कीस डिग्री। इक्कीस डिग्री का देखिए कौन से नवांश में आता है, वो भी सातवां नवांश आएगा आपका इक्कीस डिग्री, क्योंकि बीस डिग्री से तेईस डिग्री आपका सातवां नवांश है, तो 21 डिग्री सातवें नवांश में आया। और चूंकि राशि वृष आई थी तो मकर से स्टार्ट होगा, तो एक दो तीन चार पांच छह और सात कर्क राशि, तो नवांश आ गया कर्क। कर्क का मतलब है चार नंबर, तो राशि दो आ गई थी, नवांश भी कर्क आ गया, राशि सम राशि आई थी, नवांश भी कर्क आ गया। तो इसका मतलब यह है कि राशि भी सम है और नवांश भी सम है, यानी इवन नंबर है। कर्क जो होता है वो चार नंबर होता है। जब दोनों चार नंबर है, इसका मतलब इस स्त्री के अंदर भी संतान पैदा करने की क्षमता। तो ऐसा करके हम लोग इसको निकालते हैं और उसके बाद हम लोग कैलकुलेट करते हैं कि संतान पैदा करने की क्षमता है। तो यहाँ तक था संतान का चैप्टर जो मैंने आपको पढ़ाया, चार पांच क्लास हो गई हैं, उनको पढ़ लीजिए आप ठीक से, देख लीजिए, आपको समझ आएगा। और इसके अलावा हम लोग advance Vedic astrology, astrological remedies, numerology, tarot card, इन सब का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं मार्च में। जो लोग भी इंटरेस्टेड हो वो दिए गए नंबर पर संपर्क। धन्यवाद, जय श्री।